Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का hema ke vrat katha upay चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, अगर आपको ये तीन लक्षण दिखाई देते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक बेटा ही होगा। दोस्तों, ये लक्षण काफ़ी कम महिलाओं में, मतलब काफ़ी कम महिलाएं इनको जानती हैं। ये लक्षण सबसे पहले दिखाई देते हैं, लेकिन कुछ महिलाएं इनको बिल्कुल भी नहीं जानती हैं। 99% महिला नहीं समझ पाती कि ये लड़का होने के लक्षण हैं। तो चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस कर लें हमारी आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियो हर, हर रोज़ अपलोड होती हैं और नई नई जानकारियाँ, नए नए हम ओल्ड वाइफ या दादी माँ का अनुभव आपके साथ शेयर करते हैं। तो आइए दोस्तों, जान लेते हैं इन लक्षणों के बारे में। सबसे पहला जो लक्षण है दोस्तों वो है, अगर आपके फोरहेड पर, ध्यान से सुने, अगर आपके माथे पर बहुत ज़्यादा पसीना आता है, कब आता है? चौथे महीने से। सर्दियों में भी अगर आपको बहुत ज़्यादा पसीना आपके माथे पर दिख रहा है बिना वजह ही, तो दोस्तों ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। दोस्तों ये लक्षण हमारी अनुभवी दादी माँ ने बताए हैं और आप इनको ध्यान से सुने, तो ये बेटा होने का लक्षण होता है। दूसरा लक्षण है दोस्तों, अगर आपकी नाक पर बहुत ज़्यादा पसीना आता है, वो भी सर्दियों के सीजन में आ रहा है, तो दोस्तों ये बेटा होने का लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक लड़के को ही कंसीव किया हुआ है, जबकि लड़की होने पर यह लक्षण बिल्कुल भी नज़र नहीं आता है गर्भवती महिलाओं के अंदर। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं दोस्तों। अगला जो लक्षण है हमारा बहुत ही सटीक लक्षण है। अगर आप चलने में, गर्भवती जो महिला है, अगर आप गर्भवती जो महिला है उसके घर में अगर कोई है वो देख सकती है इसको। अगर वो बैठी है, बैठी हुई महिला को अचानक से किसी काम के लिए बोलें और फिर ये देखें कि उसका कौन सा पैर सबसे पहले रखा गया है। अगर उसका दोस्तों, अगर उसका खैरा पैर सबसे पहले रखा जाता है कदम, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि गर्भवती महिला चलने में सबसे पहले खैरा पैर अपना रखती है, तो ये लड़का होने का सबसे बड़ा लक्षण माना जाता है, जो कि ये लक्षण मेरे ऊपर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही साबित हुआ था। और ये लक्षण दोस्तों गर्भवती महिला को बताकर नहीं देखना, आपको अचानक से उसको बोलना है कि आप कुछ पानी ले आओ या कुछ भी ले आओ, उसको अचानक से चलवा के देखना है। अगर गर्भवती महिला को बता देंगे तो हो सकता है जानबूझ के वो वही पैर रखें, तो इसलिए आपको अचानक से देखना है। अगर गर्भवती महिला खुद है तो वो अपने हस्बैंड से, अपने हस्बैंड को बिठा ले और जब वो चल कर देखे तो ज़्यादातर दोस्तों इसको दूसरा ही करवा के देखता है अचानक से, तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। अगर आप खैरा पैर पहले रख रहे हैं और आपको दो तीन बार करवा के देखना है, अगर बार बार वही पैर रखा जाता है तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है और ये आपको चौथे महीने में देखना है, इससे पहले आपको बिल्कुल भी नहीं देखना है। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय।